Welcome to Kitab Nagri YouTube channel. किताबों की नगरी में आप तमाम सामईन और हाज़रीन को खुश आमदीद। मैं हूँ आपकी मेज़बान याबिंदा सलीम और आज Kitab Nagri लाया है आप सब के लिए आप सबकी फेवरेट राइटर iram raheel के कलम से निकली दिलों को छू लेने वाली तहरीर राही साथ चलते हैं। लेकिन आज की किस्त शुरू करने से पहले चैनल को कर लीजिए सब्सक्राइब, वीडियो को कीजिए लाइक और बेल आइकन को क्लिक करना ना भूलिएगा। ताख़ीर किए बगैर शुरू करते हैं आज की किस्त। किस्त नंबर एक। मगरिब की नमाज़ पढ़कर अभी जाए नमाज़ उठाई ही थी कि दरवाज़ा खटका और साथ ही इकरा का चेहरा नज़र आया। आपी, आपको बाबा बुला रहे हैं। Roshni जो जाए नमाज रख कर उसकी तरफ मुतवज्जा हो चुकी थी, पैगाम सुना। आ रही हूँ, कहा और दुपट्टा जो नमाज के लिए लपेटा था खोल कर सर पर ले लिया। इकरा उसका जवाब सुनकर जा चुकी थी। वो भी दरवाजे की तरफ बढ़ी। बाबा अपने कमरे में थे। दरवाज़ा खुला था और वो कोई किताब खोल कर बैठे थे। वो अंदर गई और सलाम किया। सुबह के बाद अब मुलाकात हो रही थी तो उन्होंने किताब बंद करके साइड पर रखी। वालेकुम अस्सलाम, आओ बैठो बेटा, बाबा ने कहा तो वो पास पड़े सोफे पर बैठ गई। तो वो बिना किसी तमहीद के बोले, Roshni बेटा, तुम जानती हो कि तुम्हारी बड़ी फुफ्फो आई थी कुछ दिन पहले। वो चौंकी, उसे बिल्कुल भी अंदाज़ा नहीं था कि बाबा ने ये बात करने के लिए बुलाया होगा। जी बाबा, उसने जवाब दिया। बाबा उससे ये बात करेंगे उसने सोचा नहीं था, वरना वो सवाल जवाब के लिए ख़ुद को तैयार कर चुकी होती। अम्मी से तो उसने वाज़ेह अल्फाज में कह दिया कि नहीं करनी शादी, और किसी ने ये ज़िक्र दोबारा नहीं किया तो उसने सोचा अम्मी को कह दिया है तो अम्मी ने बाबा को भी बता दिया होगा और बात ख़त्म हो गई, तो, तो वो भी मुतमईन हो गई। लेकिन लगता था कि बात ख़त्म नहीं हुई। तुम्हारी अम्मी ने बताया होगा कि किस सिलसिले में वो यहाँ आई थी, बाबा ने पूछा। जी, उसने बस इतना ही कहा और ख़ामोश हो गई। सर झुका होने की वजह से बाबा उसके तासुरात ना देख सके और ना ही लहजे से कुछ अंदाज़ा कर सके। बेटा, तुम्हारी क्या राय है इस बारे में, तुमने क्या सोचा है? बाबा ने उससे दो टोक बात की। बाबा, मैंने अम्मी को कह दिया था कि मुझे शादी नहीं करनी। Roshni ने भी सोचा कि अब दो टोक बात कर ली जाए तो चेहरा उठाए बगैर कहा। अनवार साहब ने नरमी से उसे देखा। क्यों बेटा? बाबा, वो सर उठाकर इतना ही बोली और चुप हो गई, लेकिन बाबा उसकी तरफ देखते हुए जवाब के मुंतज़िर थे। क्या ज़रूरी है शादी करना? वो नाराज़ लहजे में बोली। हम्म, ज़रूरी है। उसके बरअक्स वो नरमी से बोले।
लेकिन मैं ख़ुद को मैं ख़ुद को उसके लिए राज़ी नहीं कर पाऊँगी। अब बहुत बहुत मुश्किल लगता है। मैं आपको नहीं समझा सकती, लेकिन शादी नहीं करना चाहती। उसने ठहर ठहर कर अपनी बात मुकम्मल की। आखिर में लहजा नम हो गया। उसे समझ नहीं आ रहा था कैसे समझाए बाबा को। बाबा ने उसकी आंखों में आंसू देखे तो अपनी जगह से उठे, उसके साथ जाकर बैठे और उसको गले से लगाया। बेटा, ज़िंदगी में बहुत से उतार चढ़ाव आते हैं कि इन उतार चढ़ाव के बाद इंसान के अंदर इतनी तोड़ फोड़ हो जाती है कि कभी कभी उसमें खड़ा होने की सकत भी नहीं रहती। लेकिन अल्लाह ने ऐसा निज़ाम बनाया है कि उम्मीद की कोई छोटी सी किरण उस इंसान को फिर से ज़िंदगी की तरफ ले आती है। ये वो यकीन होता है जो एक इंसान को इतने उतार चढ़ाव के बाद होता है कि अल्लाह ने उसके लिए कुछ तो अच्छा रखा है, और वो कुछ क्या है इंसान नहीं जानता, लेकिन वक्त आने पर सब भेद खुल जाते हैं। बेटा, मैं यही कहूँगा, अपने अल्लाह पर यकीन रखो, इंशाअल्लाह सब अच्छा होगा। अनवार साहब अपने मखसूस नरम और धीमे लहजे में बोले। वो जैसे उसको आमादा करना चाहते थे और यही और यही रोशनी ठटकी। लेकिन बाबा, शादी ज़रूरी है क्या? मैं यूं भी बहुत खुश हूँ, मुझे नहीं लगता कि अब। रोशनी को समझ नहीं आ रही थी कि अपनी बात बाबा को किन अल्फाज में समझाए, इसलिए जुमला भी पूरा ना कर सकी और बेबसी से उनको देखा। उन उन्होंने उसकी बेबसी महसूस की थी। वो बहुत कुछ कहना तो चाहते थे, लेकिन कहा तो सिर्फ इतना, अल्लाह पर यकीन रखो, जो भी होगा इंशाअल्लाह अच्छा होगा। अनवार साहब ने उसका चेहरा अपने दोनों हाथों में थामा और पेशानी पर बोसा लिया। रोशनी जानती थी कि बाबा उससे बहुत मोहब्बत करते हैं। रोशनी ने बोसे की शिद्दत को आंखें बंद करके महसूस किया और दिल महसूस करके रह गई। वो चाह कर भी बाबा को अपनी बात नहीं समझा सकती थी। समझा भी दी थी तो बाबा खुद समझना नहीं चाह रहे थे और वो चाह कर भी उनकी बात रद्द नहीं कर सकती थी। लेकिन वो कैसे बताए सबको कि जो वसवसे ख़दशे उसे चारों तरफ से घेर रहे हैं वो उसे सिर्फ वहम नहीं लगते थे। उसे लग रहा था कि ये फ़ैसला भी और फ़ैसलों की तरह गलत होगा। वो ख़दशे उसे मुतमईन होने नहीं दे रहे थे। होता है ना कि आपका दिलो दिमाग किसी भी काम को करने से पहले आपको क्लिक देता है कि ये अच्छा होगा या बुरा। कभी कभी ये ख़दशे गलत भी निकल आते हैं और सब अच्छा भी हो जाता है, लेकिन उसे पता नहीं क्यों लग रहा था इसमें कुछ अच्छा नहीं होना था। उसे तो नहीं लग रहा था कि इस शादी से वो खुश रहेगी। कैसे रहेगी? इतना आसान होता है क्या? और जो सब आसान समझ रहे थे उसके लिए आसान बिल्कुल भी नहीं था।
सुबह नाश्ते का वक्त था। ज़ाहिदा बेगम ने बिना शक्कर के चाय का कप थामा हुआ था। वो सिप लेती और गैर मुरई नुक्ते पर निगाहें जमाए सोच में गुम हो जाती। सिकंदर साहब कब से उन्हें ही देख रहे थे, बल्कि वो अपना चाय का कप भी ख़त्म कर चुके, जो ज़ाहिदा बेगम ने अपने चाय के कप से पहले बना कर दिया था। अहम, सिकंदर साहब ने खनकारते हुए उनको मतवज्जा करना चाहा, जिसमें वो कामयाब भी हुए। ज़ाहिदा बेगम ने चौंक कर उन्हें देखा था। बेगम, चाय ठंडी हो गई है, सिकंदर साहब ने उन्हें मतवज्जा देख कर कहा तो ज़ाहिदा बेगम ने चाय का कप मेज़ पर रख दिया और गहरी सांस भरी। छोड़ दें सब सोचें, अल्लाह सब बेहतर करेगा। सिकंदर साहब जानते थे कि वो किस सोच में गुम है। मैं सोच रही थी कि पता नहीं हमारा फ़ैसला दुरुस्त भी है कि नहीं। अनवार का भी कोई जवाब नहीं आया। वो गहरी सांस भरते हुए बोली, आ जाएगा और मुझे यकीन है कि मुस्बत आएगा इंशाअल्लाह। उनकी निस्बत सिकंदर साहब पुरसुकून थे। इंशाअल्लाह, ज़ाहिदा बेगम भी बोली। आप ख्वामख्वाह इतना परेशान और सोचों में गुम हैं। मैंने आपसे पहले भी कहा है कि बस दुआ करें कि अल्लाह सबके हक़ में अच्छा करे। नसीब में ऐसे ही लिखा था, बस आगे बेहतरी की दुआ करें। सिकंदर साहब ने कहा। इससे पहले कि ज़ाहिदा कोई जवाब देती कि हॉल में एकदम शोर सा उठा। अस्सलाम वालेकुम दादा जान, दादो जान। वो तीनों हस्ब मामूल एक दूसरे से सबकत ले जाने में शोर करते हुए नीचे आ चुके थे। सबसे आगे सैफ था, उनका बेहद शरारती पोता। सैफ दूसरे नंबर पर था और छः साल का था। उससे बड़ा वली था, उनका बड़ा पोता, जिसकी उम्र आठ साल थी। वली सैफ की निस्बत संजीदा तबीयत का था और दोनों से छोटा और दोनों की निस्बत फ़र्रुख मासूम था, जो तीन साल का था। वली और सैफ तैयार थे स्कूल के लिए। दादा दादी को सलाम करके और लाड करके अपनी अपनी जगह पर बैठ चुके थे और फ़र्रुख दादा की गोद में चढ़ गया था। बाकी दोनों तो तैयार थे ही स्कूल के लिए। फ़र्रुख भी नहा कर साफ कपड़ों में था। अस्सलाम वालेकुम, उनकी बड़ी बहू सोमिया ने सलाम किया तो सिकंदर साहब और ज़ाहिदा बेगम ने जवाब दिया। सोमिया उनकी बड़ी बहन की बेटी भी थी। सोमिया बच्चों के लिए नाश्ता तैयार करने किचन में चली गई, जबकि वो दोनों बच्चों के साथ बातों में मसरूफ़ हो गए। उस वक्त सुबह के सात बज रहे थे। ये उनकी रोज़ाना की रूटीन थी। ज़ाहिदा बेगम अपना और सिकंदर साहब का नाश्ता खुद बना लेती थी। उस वक्त वो नाश्ते से फ़ारिग हो चुके थे तो बच्चे भी स्कूल के लिए तैयार होकर आ जाते थे। इस्लामाबाद निखरी निखरी सी धूप फैली हुई थी और धूप की किरणों ने फैलते हुए इस खूबसूरत घर का अहाता भी कर रखा था।
कमरे के शीशों से पार रोशनी कमरे में फैली हुई थी, जो कमरे का मंजर वाज़ेह कर रही थी। कद आवर आईने के सामने खड़ा वजूद, जिसकी कामत छः फुट से ऊपर थी, सीधे हाथ से बटन बंद कर रहा था, जबकि बायां हाथ मोबाइल की स्क्रीन पर तेज़ी से हरकत कर रहा था। मतलूबा नंबर मिलने पर नंबर पुश किया, बेल जा रही थी। कान से लगाया तो दूसरी तरफ उसका मैनेजर बशीर फ़ोन उठा चुका था और मुस्तैदी से सवालों के जवाब दे रहा था। एक मिनट पंद्रह सेकंड के बाद कॉल बंद हुई तो मोबाइल साइड टेबल पर रखा। वाइट शर्ट के ऊपरी बटन के अलावा सब बटन बंद हो चुके थे। काली ड्रेस पैंट और शर्ट के ऊपर अब ब्लैक ही कोट पहना। टाई मौजूद थी, लेकिन शायद आज मूड नहीं था, इसीलिए नहीं बांधी। ड्रेसिंग टेबल से ब्रश उठाया और बालों में चलाया। शूज़ रैक से ब्लैक ही शूज़ निकाले और पहनने लगा। उसी वक्त दरवाजे पर दस्तक हुई। कम इन। मजबूत और बेलचक लहजा जो बोलने वाले की बेनियाजी को जाहिर करता था। इजाज़त मिलते ही मुलाजिम अंदर आया। साहब जी, नाश्ता तैयार है। हूँ, ओके। मुलाजिम जवाब सुनते ही चला गया। शूज़ पहनकर फिर से आईने के सामने खड़ा हुआ। अपने सरापे पर निगाह डालते हुए आखिरी जायज़ा लिया। साथ साथ शर्ट के बाजू ठीक किए। साफ कुशादा पेशानी, स्याह आंखें मकनातीसी कशिश लिए हुए जो मुकाबिल को अपनी तरफ खींचती थीं। इरादों की तरह अटल सीधी खड़ी नाक और चेहरे पर मखसूस संजीदगी। अपनी तैयारी से मुतमईन होकर साइड टेबल से मोबाइल, चाबियां और गॉगल्स उठाए और कमरे से बाहर निकला कि मोबाइल बजा। निगाह डाली तो अनजाना नंबर था। यस का बटन पुश किया। अस्सलाम वालेकुम, फ़रहान सिकंदर स्पीकिंग। सारी रात सोच सोच कर दिमाग शल हो चुका था। नींद क्या खाक आई, बाबा के सामने तो कुछ कह ही नहीं सकी थी, लेकिन अब समझ नहीं आ रहा था इस मुसीबत से कैसे निकले। बड़ी फुफ्फो को भी बैठे बिठाए पता नहीं क्या सूझी। अच्छी भली ज़िंदगी गुजार रही थी, अब फिर ये नया शोशा शादी, और बाबा भी राज़ी हैं। वो जानती थी अगर बाबा राज़ी हैं तो इसे भी राज़ी करने के लिए ऐसे दलाइल देंगे कि उसे राज़ी होना पड़ेगा। उसे गुस्सा आ रहा था। वो सोच रही थी और जल्दी जल्दी बालों में ब्रश कर रही थी। लंबे घने बाल जो जल्दी जल्दी ब्रश करने से सुलझने के बजाय उलझ रहे थे। उसने ऊपर ऊपर से ब्रश किया और अटकों समेत बालों को गोल गोल करके कैचर लगाया। साढ़े सात हो रहे थे। स्कूल से देर भी हो रही थी और मूड भी बिगड़ा हुआ था। घड़ी देखकर जल्दी से दुपट्टा उठाया, हैंड बैग पकड़ा और कमरे से निकली। घर में अम्मी, अब्बू, इकरा और रोशनी थे। वैसे तो चाचू भी उनके साथ रहते थे, लेकिन वो नौकरी के सिलसिले में फैसलाबाद में थे। डॉक्टर थे। ट्रांसफ़र हुआ तो तो अकेले रह नहीं पाए। कुछ वक्त बाद फैमिली को भी बुलवा लिया। वो चार बहनें थीं। सबसे बड़ी अरीशा, उससे छोटी रोशनी, फिर लैला थी तीसरे नंबर पर और सबसे छोटी इकरा थी।
अनवार साहब और सलमा की यही कुल कायनात थी। बेटा ना होने का दुख था, लेकिन जब बेटियों को देखते तो शुक्र अदा करते थे कि अल्लाह ने रहमतें दी हैं। अब इन्हीं इन्हीं ही अब उन्हें ही देखकर दोनों जीते थे। अनवार साहब गवर्नमेंट कॉलेज से बहैसियत प्रोफेसर शुमारियात रिटायर्ड हो चुके थे, जबकि सलमा बेगम घरेलू खातून थी। अरीशा की शादी अनवार साहब के दरीना दोस्त अकबर के बेटे जैन के साथ हुई थी और वो इस्लामाबाद में रहती है। लैला की शादी चार माह पहले मामू के घर हुई थी और वो लाहौर में ही रिहाइश पजीर थे, जबकि इकरा एफ एस सी कर रही थी और रोशनी एक प्राइवेट स्कूल में जॉब करती है। नाश्ते की टेबल पर आई तो बाबा चाय पी रहे थे। इकरा भी तैयार नाश्ता कर रही थी। रिटायरमेंट के बाद बाबा ने घर में ही एक छोटी सी एकेडमी खोल ली तो वहीं में रिटायरमेंट के बाद बाबा ने घर में ही एक छोटी सी एकेडमी खोल ली तो वो वहीं मसरूफ़ रहते थे। चाचू और उनकी फैमिली की मौजूदगी में तो यहाँ हर वक्त रौनक लगी रह। फिर सुबह का नाश्ता होता या रात का खाना, उनके जाने से घर में वो बात नहीं थी अब। बाबा एकेडमी में, इकरा कॉलेज में, वो स्कूल में, ऐसे में अम्मी बहुत अकेली हो गई थी और हमदान और हमदान चाचू को वापस आने के लिए इसरार कर रही थी। उनके बच्चों से उनका दिल बहला रहता था, वक्त का पता ही नहीं चलता था। हमदा हमदान चाचू काफ़ी कोशिश कर रहे थे ट्रांसफ़र की, लेकिन किसी न किसी वजह से मुअत्तल हो जाता। लेकिन अब वो कह रहे थे कि एक या दो महीने की बात है, बस फिर वो लाहौर आ जाएंगे। अस्सलाम वालेकुम, उसने सलाम किया और कुर्सी पर बैठ गई। वालेकुम अस्सलाम, बाबा ने जवाब दिया और उसकी शक्ल देखी। आंखें रात नींद ना आने के बाइस सूजी हुई और लाल लग रही थीं। सलमा बेगम उसके लिए नाश्ता लाई तो उसने जल्दी जल्दी ब्रेड का एक स्लाइस लिया, चाय का कप पकड़ा और जल्दी जल्दी स्लाइस और जल्दी जल्दी स्लाइस खाने लगी। आराम से खाओ, सलमा बेगम ने टोका। मैं लेट हो चुकी हूँ अम्मी, रोशनी ने स्लाइस ख़त्म करते हुए कहा। चाय के दो सिप लिए और जाने के लिए खड़ी हो गई और अल्लाह हाफिज़ कहकर बाहर की तरफ कदम बढ़ा दिए। सलमा बेगम ने अनवार साहब को देखा, वो गहरी सोच में गुम नज़र आए तो वो भी गहरी सांस लेकर कुर्सी पर बैठ गई। इकरा भी अपना नाश्ता ख़त्म करके उठी और अल्लाह हाफिज़ कहकर माँ को बोसा दिया। बाबा को मुस्कुरा कर देखा तो वो भी मुतवज्जा हुए। खुदा हाफिज़ बेटा, उन्होंने मुस्कुरा कर उसे कहा। रोशनी को अपने बाबा से बहुत मोहब्बत थी। वो जानती थी कि वो उनको इनकार नहीं कर पाएगी, लेकिन उसे शादी भी नहीं करनी थी। उसे समझ नहीं आ रहा था कि बाबा को कैसे समझाए। स्कूल आकर भी दिलो दिमाग सोचों के ताने बाने में उलझे थे। अम्मी से बहस कर चुकी थी जिसका कोई नतीजा नहीं निकला। उनके ख्यालात भी कमोबेश अब्बू जैसे ही थे। अब सोच रही थी किससे बात करूं जो उसको समझे और बाबा को भी समझाए और ये मसला हल हो। स्टाफ रूम में बैठी दाएं हाथ से टेस्ट चेक कर रही थी, बाएं हाथ से सर को थाम रखा था। रात नींद ना आने के बाइस आंखें और सर अलग दुख रहा था। दिमाग भी लगता था काम करना बंद कर चुका है। रोशनी यूं ही सोचों में गुम थी कि उसकी कुलीग सुमेरा ने आवाज़ दी।
हम्म? Roshni ने दुखते सर को दबाते हुए उसकी तरफ देखा। स्टाफ रूम में इन दोनों के अलावा कोई नहीं था। तबीयत ठीक नहीं लग रही तुम्हारी, चेहरा भी लाल हो रहा है। सुमैरा ने उसकी तरफ देखा और मज़ीद बोली, परेशान भी लग रही हो, घर में ठीक है सब? सुमैरा जो उसे काफ़ी देर से देख रही थी, पूछे बिना ना रह पाई। हाँ यार ठीक है सब, मुझे लग रहा है शायद बुखार हो रहा है, इसी वजह से सर भी फट रहा है, Roshni ने थके हुए अंदाज में कहा और दोनों हाथों से सर थाम लिया। सोचें थी कि पीछा ही नहीं छोड़ रही थी। नाश्ता किया तुमने? हूँ। टैबलेट दूँ सर दर्द की, खा लो कुछ फ़र्क पड़ेगा, सुमैरा ने कहा और उसका जवाब सुने बगैर स्टाफ रूम में पड़े फर्स्ट एड बॉक्स की तरफ बढ़ी। ये लो, गोलियां और पानी उसकी तरफ बढ़ाते हुए कहा। Roshni ने उसके हाथ से गोलियां लीं और पानी के साथ निगल कर खाली ग्लास टेबल पर रखा। अगर तबीयत ज़्यादा ख़राब है तो घर चली जाओ। नहीं यार, प्रोग्रेस शीट्स भी बनानी है, अभी लास्ट वीक चल रहा है मंथ का, Roshni ने दोबारा पेन थामते हुए कहा और सब सोचों को पीछे धकेलते हुए काम की तरफ मुतवज्जा होने की कोशिश की। ओके, फिर मैं चलती हूँ, मेरी क्लास का टाइम हो रहा है, सुमैरा अपना बैग उठाते हुए बोली। ओके और thanks प्यारी दोस्त, Roshni ने ममनूनियत से शुक्रिया अदा किया। किस बात का पागल, सुमैरा कहकर स्टाफ रूम से निकल गई। Roshni भी काम की तरफ मुतवज्जा हुई कि काम भी करना था। Faraan Sikandar नामवर वकील था और बहुत कम वक्त में मेहनत और लगन से अपना नाम बना चुका था और दी लॉयल लॉ के नाम से एक कंपनी भी चला रहा था, जहां उसकी काबिलियत के चर्चे थे, वहीं उसकी लुक्स और शानदार पर्सनालिटी ने धूम मचा रखी थी। जब दलाइल की बात करता तो मुखालिफ को बोलने के काबिल नहीं छोड़ता था। काली स्याह घंघोर आंखें जब मुखालिफ को देखती तो अगला बंदा बात भूल जाता था और जहां किसी पार्टी में शिरकत करता तो सिन्फ़ मुखालिफ के धड़कते दिल रुक जाते, पार्टी में जान पड़ जाती थी, लेकिन वो किसी पर नज़र डाले बगैर आगे बढ़ जाता। इसी वजह से मगरूर और ख़ुद परस्त भी मशहूर था। अपने इसी रवैये की वजह से दोस्त कम थे और दुश्मन ज़्यादा। बशर उसका सेकंड हैंड था, उसके क्लाइंट्स को डील करता था और Faraan को उस पर भरोसा था। बशर ने भी उसके एतमाद को संभाल कर रखा था और उससे वफादार था। वो जानता था कि उसका बॉस इतना भी बुरा नहीं, ये तो लोगों की बातों ने बना रखा था जो उससे हसद करते थे। हाँ, वो किसी से जल्दी फ्रेंडली नहीं होता था, मोहतात था, लेकिन रिश्तों को निभाना भी जानता था। बशर को उसके साथ काम करते चार साल हो चुके थे, इतना तो वो उसको जान ही चुका था। इस वक्त भी वो ऑफिस में बैठे केस की डिस्कशन कर रहे थे। ऑफिस भी अपने मालिक की शख्सियत का मुंह बोलता सबूत था। कीमती साजो सामान से आराइश था। आने वाले पसंदीदा नज़रों से देखते थे और तारीफ़ करते थे और Faraan Ali हल्का सा मुस्कुरा कर तारीफ़ वसूल करता था। सर, अब तो मुखालिफ पार्टी वक्त ज़ाया कर रही है, बशर बोला। हम्म, कितना कर लेगी, हमारे पास वक्त ही वक्त है, Faraan मुस्कुरा कर बोला और ऐश ट्रे में सिगरेट झाड़ा।
केस हमारे हाथ में है, हार तो उनकी ही है, फिर वो अभी हारें या हाथ पाँव मार कर या कबूतर की तरह आंखें बंद करके। जी सर, लेकिन क्लाइंट वेट नहीं कर रहा। बशर ने मुअद्दब लहजे में बोला। उनसे कहो कि अगर इंतज़ार नहीं कर सकते तो केस वापस ले लें, फ़ीस वापस मिल जाएगी। वो पुरसकून लहजे में बोला। जी सर। अब के बशर ने हल्के से मुस्कुरा कर जवाब दिया। जानता था कि ये बात कहने से ही क्लाइंट की सीटी गुम हो जाती है। सर, हमदानी के साथ अब क्या करना है? बेचारा बहुत मिन्नतों पर उतर आया है अब तो। करने दो अभी उसे मिन्नतें, उसे भी पता लगे कि धोखा देने का अंजाम। फ़रहान बेलचक लहजे में बोला। बशर खामोश रहा। अगले दो दिन के लिए काम संभाल लेना, मुझे शायद लाहौर जाना पड़े। अम्मा जान का काफ़ी मर्तबा फ़ोन आ चुका है, लगता है अब जाए बिना गुजारा नहीं। फ़रहान ने सिगरेट बुझाते हुए बशर को कहा। ठीक है सर। बशर ने संजीदगी से जवाब दिया और दूसरे केस की डिस्कशन करने लगा। रोशनी घर आई और आते ही कमरे में गई और सो गई। मगरिब का टाइम होने वाला था कि अम्मी ने आकर उसे उठाने लगी। जब उन्होंने उसके सर और माथे पर हाथ फेरा तो उन्हें गैर मामूली गर्म लगा। उन्होंने परेशानी में उसे आवाज़ दी, लेकिन वो यूं ही पड़ी रही। अब कि उन्होंने उसके गाल ज़रा ज़ोर से थपथपाए तो वो कसमसाई। रोशनी, उन्होंने फिर आवाज़ दी। हम्म, उसने हल्का सा जवाब दिया, लेकिन यूं ही पड़ी रही। उठो, तुम्हें बुखार है, कुछ खा लो, फिर मेडिसिन लेकर सो जाना। अच्छा अम्मी, अब के वो हल्की आवाज़ में बोली, लेकिन हनूज़ गनूदगी में थी। सलमा बेगम बाहर गईं ताकि इकरा को मेडिसिन और कुछ खाना लाने के लिए कह सकें। फ़ारान का फ़ोन आया था, कह रहा था आएगा कल या परसों तक। सिकंदर साहब किताब का मुतालिया कर रहे थे। ज़ाहिदा बेगम की बात पर किताब साइड पर रखी और चश्मा भी उतार कर रख दिया। अच्छा, कब आया फ़ोन? शाम को आया था। अच्छा, तो साहबजादे के पास वक्त निकल ही आया आने के लिए। आप ऐसे ना कहा करें, जानते भी हैं कि मसरूफ़ होता है, टाइम नहीं निकलता, फिर भी अब तो जब भी कहो आ जाता है। ज़ाहिदा बेगम ने शाकी नज़रों से शौहर को देखा। अरे हमारी क्या मजाल आपके शहजादे को कुछ कहें। सिकंदर साहब अब के शरारत से बोले, जबकि ज़ाहिदा बेगम अफसुर्दा हो गईं। बाजी से बात हुई थी, आज कह रही थी कल फ़ोन करेंगी अनवार को, बस अनवार हाँ कह दे, मुझे यकीन है दोनों खुश रहेंगे। ज़ाहिदा बेगम उदासी से बोली। हम्म, मुझे लगा था कि फ़रहान नहीं मानेगा, लेकिन खुशी हुई जब उसने आपकी बात मान ली। अच्छी बात है कि ज़िंदगी में आगे बढ़ना चाहता है। ज़िंदगी एक इंसान या एक रिश्ते पर ख़त्म नहीं होती। सिकंदर साहब भी संजीदगी से बोले। बाजी कह रही थी अनवार तो राज़ी है लेकिन रोशनी नहीं मान रही, और अनवार रोशनी से प्यार भी तो कितना करता है, अगर वो ना मानी तो अनवार भी नहीं मानेगा। ज़ाहिदा बेगम परेशानी से बोली।
अरे बेगम, ऐसा कुछ नहीं होगा, आप परेशान ना हो, अल्लाह से बेहतरी की दुआ करें। सिकंदर साहब ने उन्हें परेशान देखकर तसल्ली दी। कितनी प्यारी थी Roshni, कितना मुस्कुराती थी, हर वक्त खिलखिलाती रहती थी और जब अम्मा जी गुस्से से टोकती थी तो इन्हें भी हंसा देती थी। कितनी खूबसूरत मुस्कुराहट थी Roshni की। ज़ाहिदा बेगम की आंखें गुजरा वक्त याद करके नम हो गईं। प्यारी तो अब भी है, दोनों की जोड़ी खूब जचेगी। सिकंदर साहब को लैला की शादी का मंज़र याद आया जब Roshni उन्हें सलाम करने आई थी। संजीदगी से सलाम करते उन्हें बहुत भली लगी थी। जी माशाअल्लाह, खूबसूरत तो है, ज़ाहिदा बेगम ने दुपट्टे से आंखें साफ करते हुए कहा। अम्मा जी को दोनों अजीज़ भी तो बहुत थे, इसीलिए तो दोनों को एक बंधन में बांध गई थी। कब जानती थी वो कि जितनी मोहब्बत और चाहत से ये बंधन बांध रही हैं वो टूट भी जाना था। मुझे आज भी अनवार के सामने जाते हुए शर्मिंदगी होती है, लेकिन उसने मुझे एक मर्तबा भी नहीं जताया। गुजरा हुआ वक्त याद करके आज़रदगी से बोली, किस्मत में सब ऐसे ही लिखा था और जोड़े तो आसमानों पर बनते हैं। इतने वक्त बाद फिर किस्मत दोनों को साथ ला रही है। सब नसीब की बातें हैं, वरना उस वक्त किसने ये सोचा था कि सालों बाद ऐसे भी हो सकता है। दोनों को ऐसे ही मिलना है शायद। सिकंदर साहब बुर्दबारी से बोले, और अनवार समझदार है, अपनी बेटी के लिए बेहतर फैसला करने का हक है उसे। मैं भी चाहता हूँ कि ये शादी हो जाए, लेकिन सबकी दिली रजामंदी के साथ। सिकंदर साहब ने कहा तो उन्होंने गहरी सांस लेकर आंसू साफ किए। जी तो सामाईन और हाज़रीन, कैसी लगी आपको आज की किस्त? उम्मीद करती हूँ आपको पसंद आई होगी। अपनी राय से हमें कमेंट सेक्शन में ज़रूर आगाह कीजिएगा। अगली किस्त तक के लिए अपना ख्याल रखिए। अल्लाह हाफ़िज़।